नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लास से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन है कि करके हम आपको बताएंगे, जो कि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन आप सभी को बताए गए हैं उसी के बिहाफ पे मैंने सारे क्वेश्चन इस वीडियो में रखे हैं। यानी कुल मिला के नई शिक्षा नीति के आधार पर सारे क्वेश्चन मैं आपको बताऊँगा और आंसर भी बताऊँगा, इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल ये सारे क्वेश्चन और आंसर हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि आप सभी को मालूम है कि जो इस बार सेमेस्टर एग्जाम होने वाले हैं, तो सेमेस्टर में दो सेमेस्टर एग्जाम होंगे। एक फर्स्ट होगा जो कि जनवरी फरवरी में होने वाला है, कई कई यूनिवर्सिटियों में जनवरी फरवरी मार्च इन्हीं तीनों मंथ के बीच में हो जाएगा, क्योंकि सभी यूनिवर्सिटी के जो नियम कानून हैं अलग अलग हैं। तो ये आप लोगों को अपनी यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करके रखना है। जैसे भी स्कीम आएगी, टाइम टेबल आएगा, तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। हालांकि कई यूनिवर्सिटी ने परीक्षा की तिथि की घोषणा भी कर दी है, उसको मैंने आपको बता भी दिया है, और, और भी अपडेट आएगी तो हम आपको बताएंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। ये video BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी ऑब्जेक्टिव आप सभी को मालूम है कि एग्जेक्टिव इस बार क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं फर्स्ट ईयर में। हालांकि कोई कोई यूनिवर्सिटी हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाए कोई कोई यूनिवर्सिटी में, लेकिन इस बार नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग सभी में सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो तीनों ईयर के लिए छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दो दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड की थी, तो उसमें मैंने शायद पंद्रह से सोलह क्वेश्चन और आंसर आप सभी को मैंने प्रोवाइड किए थे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, आप लोगों को अच्छे से समझ में भी आए, आप सभी के बहुत सारे कमेंट भी आए। तो उसी के आगे मैं कंटिन्यू करना चाह रहा हूँ कि यानी कि सोलह क्वेश्चन मैंने आपको पंद्रह क्वेश्चन सोलह क्वेश्चन बताए हैं, तो आज हम सत्रह क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और आंसर भी बताएंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं इस वीडियो में कौन कौन से क्वेश्चन हैं और कौन कौन से आंसर हैं, एक एक हम समझेंगे। ठीक है, इस वीडियो में आज की इस वीडियो में पहला क्वेश्चन है जो कि सत्रह नंबर, मैंने उस दिन सोलह या पंद्रह बता दिया था, फिलहाल इसमें आप लोग देखिएगा। लिखा है कि यूसुफ जुलेखा के प्रमुख पात्रों का नामोल्लेख कीजिए। तो जो यूसुफ जुलेखा हैं उनके जो प्रमुख पात्र हैं उनका नाम आप लोगों को लिखना है। तो आंसर आप लोगों को सीधा सीधा यहाँ पर मिल जाएगा। ये सब अति लघुत्तरीय बेस के क्वेश्चन है, ठीक है, अति लघुत्तरीय बेस के, ध्यान में रखिएगा। लिखा है कि शेख निसार कृत यूसुफ जुलेखा का कथानायक यूसुफ है। इसके पिता का नाम, ठीक है, इसके पिता का नाम नबी याकूब था। याकूब महाप्रसिद्ध और अवतारी पुरुष थे जिनके सात पत्नियां थीं, ठीक है, जिनके सात पत्नियां थीं। इस प्रेमाख्यान की कथानायिका जुलेखा है, जो मगरिब देश के सुल्तान, ठीक है, तैमूस, ठीक है, तैमूस शाह का, शाह की पुत्री है। इनके अलावा मिस्र देश का वजीर धायमा आदि इसके प्रमुख पात्र हैं। यहाँ पर आपने आंसर देख लिया कि जो शेख निसार कृत यूसुफ जुलेखा का कथानायक यूसुफ है, इसके पिता का नाम नबी याकूब था। याकूब महाप्रसिद्ध और अवतारी पुरुष थे जिनकी सात पत्नियां थीं, यानी सब पात्र हैं। ठीक है, इस प्रेम प्रेमाख्यान की कथानायिका जुलेखा भी हैं, जो मगरिब देश के सुल्तान तैमू शाह की पुत्री हैं, यानी कि सब पात्र हैं इसके। तो ये आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर। इसी तरह आप लोगों को आंसर लिख देना है, सिंपल सा, कोई हार्ड नहीं है, ठीक है। तो आपको जो भी अतिलघुत्तरीय के प्रश्न के नंबर हैं आंसर के, वो आपको पूरे के पूरे मिल जाएंगे अगर आप लिख देंगे, ठीक है। इसी में अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। लिखा है कि शेख निसार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेख निसार, जैसे आप सभी के एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। लिखा है कि शेख निसार के वियोग वर्णन पर प्रकाश डालिए, लिख और आंसर आप लोगों के यहाँ मिल जाएगा। उसके वियोग के बारे में आप लोगों को वर्णन करना है, अभी आप लोग खुद ही पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे वियोग वर्णन क्या होता है। लिखा है कि शेख निसार ने अपने ग्रंथ, ठीक है, शेख निसार ने अपने ग्रंथ यूसुफ जुलेखा में कथानायिका जुलेखा की वियोग दशा का मार्मिक चित्रण किया है, ठीक है। वियोग, वियोग क्या मतलब उनके दुख भरी कहानी का मार्मिक चित्रण किया है। जुलेखा स्वप्न में यूसुफ को दिखते हैं, ठीक है, जुलेखा स्वप्न में यूसुफ को दिखती हैं, देखते ही वह उसके प्रति आसक्त हो जाती है, परंतु स्वप्न भंग के उपरांत उसे यूसुफ नहीं मिलता। यही से उसके जीवन में, ठीक है, भयजन्य स्थितियां उत्पन्न हो होना शुरू हो जाती हैं। वह विपक्षता अवस्था में पहुंच जाती है। प्रकृति परिवेश की सुखकारक स्थितियां दुख का कारण बन जाती हैं। विभिन्न ऋतुओं और महीनों में से अलग अलग तरह के कष्ट सहने पड़ते हैं। इस प्रकार शेख निसार ने जुलेखा के माध्यम से मध्यकालीन एक स्त्री, ठीक ठीक है, एक स्त्री की दयनीय दशा का, ठीक है, मार्मांतक मार्मांतक चित्रण किया है। तो कुल मिला के इनके वियोग का वर्णन यानी कि उनकी दुख भरी कहानी का यहाँ पर वर्णन किया है। अगर आप लोग इनके बारे में थोड़ा ध्यान देंगे तो आप सभी को इनके जो वियोग है उसके बारे में आप लोगों को आसानी से समझ में आ गया, इनके दुख भरी कहानी के बारे में। तो आप लोगों को सिंपली से लिख देना है, ये आंसर आप लोगों को ध्यान में रखना है, आपके एग्जाम में आ सकता है, नोट डाउन भी कर सकते हैं। फिलहाल इस Telegram चैनल का जो लिंक है वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, तो वहीं पर मैं पीडीएफ पे डाल दूंगा, तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, बाद में पढ़ते रहिएगा। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लिखा है कि यूसुफ, ठीक है, क्या लिखा है, यूसुफ जुलेखा में वर्णित वात्सल्य को स्पष्ट कीजिए। तो यूसुफ जुलेखा में वर्णित जो वात्सल्य है उसको स्पष्ट करना है, ठीक है। अभी आप लोग क्वेश्चन है उसका आंसर पढ़ेंगे तो खुद समझ जाएंगे कि जो वर्णित वात्सल्य, ठीक है, वात्सल्य के बारे में क्या बात हो रही है, यानी कि इसके बारे में स्पष्ट क्या करना है। आंसर लिखा है कि प्रायः अब, ठीक है, प्रायः अब तक के कवियों में, ठीक है, प्रायः अब तक के कवियों ने माँ और पुत्र के माध्यम से वात्सल्य की विभिन्न दशाओं का चित्रण किया है, लेकिन रचनाधर्मी कवि कवि शेख निसार ने अपनी कृति यूसुफ जुलेखा में पिता और पुत्र के आत्मिक लगाव को प्रस्तुत करके एक अभिनव प्रयोग किया है। कथानायक यूसुफ का पिता याकूब अपने पुत्र को अतिशय प्रेम करता है। वह जहाँ एक तरफ अपने पुत्र की उपस्थिति में उसे देख देख कर अपने चर्म चक्षुओं, ठीक है, चक्षुओं को परितृप्ति, ठीक है, परितृप्ति प्रदान करता था, वहीं उसकी अनुपस्थिति, ठीक है, अनुपस्थिति उसके चरम दुख का कारण बनती है। शेख निसार ने कहा है कि सुन याकूब सो मूर्छित भयो, मानव प्राण काल ले गयो। तो इसमें मतलब ये हुआ कि जो कवि है या फिर क्या कह सकते हैं लेखक हैं, जो आप सभी को मालूम है कि कौन से लेखक हैं इसमें, शेख निसार जी, इनके जो यूसुफ जुलेखा जो वर्णित इनकी कृति है या फिर आप कह सकते हैं इनकी जो रचना है, इसमें इन्होंने कहा है कि यूसुफ, ठीक है, जुलेखा में पिता और पुत्र के आत्मिक लगाव यानी कि आत्मिक मन से लगाव प्रस्तुत है। एक अभिनव बताया गया, अभिनव यानी कि अभिनव का मतलब हो गया एक दूसरे से, एक दूसरे का जुड़ाव या संपर्क या फिर उनसे ज़्यादा लगाव रखना, अभिनव वही हो जाता है, ठीक है। और ऐसा अभिनव जो एक दूसरे के रिश्ता बन जाए, ठीक है, उसका प्रयोग किया गया है। कथानायक यूसुफ के पिता याकूब अपने पुत्र को अतिशय प्रेम करते हैं, यानी कि उससे बहुत अधिक लगाव या प्रेम करते हैं। वह जहाँ एक तरफ अपने पुत्र की उपस्थिति में देख देख कर अपने चर्म चक्षुओं को परितृप्त प्रदान करता है, वहीं उसकी अनुपस्थिति जब होती है तो उसके चरम यानी कि इसको बड़ा दुख होता है जब उसकी अनुपस्थिति होती है। तब उन्होंने निसार ने ये कहा कि यानी सुनी याकूब सो मूर्छित भयो मन मानहु, ठीक है, मानव प्राण काल ले गयो, मतलब कि जब आप नहीं होते हैं तो मूर्छित हो जाते हैं और ऐसा लगता है कि हमारे जो प्राण हैं वो काल यानी कि यमराज जी ले गए, ठीक है। तो कुल मिला के ये इसका उच्चारण हुआ थोड़ा बहुत, ठीक है। और फिलहाल आप लोग इसका आंसर आसानी से लिख लेंगे, हमको पता है, क्योंकि आप लोग थोड़ा पढ़ेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है पीडीएस से संबंधित है, ठीक है। पीडीएस इसमें लिखा है कि पीडीएस का संक्षिप्त परिचय दीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पीडीएस से रिलेटेड कम से कम पाँच से छः नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ध्यान में रखेंगे। तो इसमें लिखा है कि पीडीएस का संक्षिप्त परिचय आप लोगों को देना है। यहाँ पर लिखा है कि उत्तर में, उत्तर ध्यान दीजिए, पीडीएस का जन्म सन अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में गीतापुर जिले में अंबरपुर गांव में हुआ था। हाई स्कूल तक की पढ़ाई इन्होंने गांव में ही की। इंटरमीडिएट की पढ़ाई करने के लिए कैल्विन कॉलेज लखनऊ में प्रवेश लिया, परंतु पढ़ाई पूरी नहीं हो सकी। उन्होंने कसमंडा के राजा सूर्यबख्श सिंह के यहाँ, ठीक है, उनके निजी सचिव के रूप में कार्य किया।
कालांतर में लखनऊ रेडियो स्टेशन से भी समृद्ध रहे। दैव दुर्वीर, ठीक है, दुर्विपाक से मात्र चौवालीस वर्ष की अवस्था में चौदह जुलाई सन 1942 को पीडीएफ जी का निधन हो गया। तो संक्षिप्त परिचय का मतलब हुआ कि इनका जन्म कब हुआ, कहाँ पर हुआ, इनकी जो शिक्षा दीक्षा हुई वो कैसे हुई और इन्होंने कहाँ पर एक्सपीरियंस यानी कहाँ पर इन्होंने काम किया और इनके माता पिता का नाम है तो वो लिख देना है। फिर उसके बाद इनका देहांत कब और किस उम्र में हो गया ये लिख देना, बस संक्षिप्त में यही लिख देना, कुल मिला के सौ वर्ड में, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझ ही गए हैं कि अट्ठारह सौ अट्ठानबे में इनका जन्म सीतापुर ज़िले में हुआ था, अंबरपुर गांव में, और इनकी जो शिक्षा दीक्षा गांव में हुई, इन्होंने हाई स्कूल तक तो अपने गांव में पढ़ा, इंटरमीडिएट के लिए ये कॉलेज गए थे यानी कि लखनऊ गए थे, वहाँ पर इनकी पढ़ाई नहीं हो सकी और इन्होंने वहीं पर नौकरी कर ली यानी कि जॉब कर लिया और जॉब करते करते दो तीन जगह किया। उसके बाद इनकी ए, अचानक से यानी कि आप कह सकते हैं कि बिना अवस्था के इनकी मृत्यु हो गई, जो कि चौवालीस वर्ष की अवस्था में ये चौदह जुलाई सन 1942 को पीडीएफ जी का निधन या स्वर्गवास हो गया। तो इस यही सिंपल सा आंसर हो गया, पूरे का पूरे आपको नंबर मिल जाएंगे, आसान है, ठीक है। पीडीएफ जी से नेक्स्ट क्वेश्चन इनसे बनता है जो लिखा है कि पीडीएफ जी के काव्य संकलन चक चकल्लस का संक्षिप्त परिचय प्रस्तुत कीजिए। तो जो पीडीएफ जी हैं उनके काव्य संकलन का जो चकल्लस का संक्षिप्त परिचय देना है। लिखा है कि चकल्लस इनकी जो कृति है, ठीक है, का प्रकाशन सन 1935 ईस्वी में हुआ था, ध्यान रखिएगा 1935 ईस्वी में प्रकाशन हुआ था। या पीडीएफ जी की अवधि कविताओं का एकमात्र संकलन है, इसे आधुनिक अवधि कविता का पहला महत्वपूर्ण संग्रह माना जाता है। ध्यान रखिएगा, इनकी जो आधुनिक अवधि कविता का पहला महत्वपूर्ण संग्रह माना जाता है क्या, चकल्लस, ठीक है। इस पर छायावादी काव्य प्रवृत्तियां का स्पष्ट प्रभाव परिलक्षित होता है, ठीक है। और इसमें लिखा है कि घसियारिन, ठीक है, और लिखा है कि स्वन हुलियसमा, मनई, लरिका, बिटिया, महतारी, सोना माटी, त्रिफला, सिट्टाचार आदि इनके चकल्लस की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं जो कि इससे संकलित हैं। ओके, तो ये सिंपल सा आप लोगों का इनका जो रचना है या फिर आपके इनकी जो काव्य संकलन है चकल्लस, इससे ये महत्वपूर्ण रचनाएं हुई हैं, ठीक है। सिंपल सा है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि चकल्लस का जो प्रकाशन सन 1935 में हुआ था और इन्होंने अवधि कविता का माला महत्वपूर्ण संग्रह था और इसमें इतनी कृतियां हैं या इतनी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, बस काम खत्म, ठीक है। इतना सा सिंपल सा आंसर हो जाएगा। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम आपको बता दें, लिखा है कि सुनहुली श्यामा कविता की भाव पक्षीय विशेषता बताइए।
तो जो स्वर्ण, ठीक है, इसमें आंसर हम पढ़ेंगे। लिखा है कि सुन होली श्यामा शीर्षक कविता अंग्रेजी के कवि, ठीक है, वर्ड्सवर्थ की प्रसिद्ध कविता लूसी ग्रे से तुलनीय है। जिस तरह से वर्ड सर्व, ठीक है, सर्वर्थ ने लूसी ग्रे नामक एक काल्पनिक बालिका को प्रकृति माता की स्नेह सन, ठीक है, सन्निधि में पलते बढ़ते दिखाया है, उन्हीं भावों को समेटते पीड़ित जी की यह कविता भी है। इसमें कवि के ग्रामीण परिवेश में पल पल, ठीक है, पल बढ़ रही एक बालिका की विकासावस्था का मनोज्ञ चित्रण है। वह अपनी निकटवर्ती प्राकृतिक उपादानों से अतिशय प्रेम करती है, अभाव में रहते हुए भाव में बन, बनी रहती है। तो जो स्वर्ण होली श्यामा कविता है, ठीक है, वो श्री आप सभी को मालूम है कि इन्हीं जी, इन्हीं की है, यानी कि पीडीएफ जी की कविता है। तो इसमें कविता के भाव पक्ष की विशेषता बताई गई है, जो कि आपने यहाँ पर समझा है। आई होप सिंपल सा आंसर था, आप सभी को समझ में आ गया होगा। इसका कंपेयर किया गया है इस कविता का, वो किया गया है एक अंग्रेजी के कवि हैं श्री वर्ड, ठीक है, वर्ड सवर्थ जी प्रसिद्ध, ठीक है, इन्हीं की कविता लूसी ग्रे से इसको तुलना किया गया है, ठीक है। उसी के भाव से, उसी के आधार पे ये भी इन्होंने यानी कि पीडीएस जी ने भी ये कविता लिखी है और इसमें एक बालिका की विकासा अवस्था का मनोज्ञ, ठीक है, चित्रण किया गया है, उसी के बारे में बताया गया है, ठीक है, सिंपल सा आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि घसी यारिन कविता की विषय वस्तु पर प्रकाश डाली, यानी कि जो घसी यारिन है ये श्री उन्हीं पटेल जी की ही एक रचना है, उसी के बारे में यहाँ पर प्रकाश डालने की बात कर रही है। तो प्रकाश डालने का मतलब आप लोग यहाँ पर देख लीजिए क्या होता है। लिखा है आंसर में कि घसियारिन कविता में कवि ने घास छीलने वाली एक ग्रामीण स्त्री के मनोभाव पर प्रकाश डाला है। कवि ने स्पष्ट किया है कि सौंदर्य प्रसाधनों के नितांत अभाव के बीच जी रही ग्राम बालाजी, ठीक है, ग्राम बाला जो कि श्रम की सत्कारता, ठीक है, सतर्कता को जानती है और जीवन रस से ओत प्रोत है, वह अपने प्रिय के संदिग्ध, ठीक है, संदेह में रहकर परम तोष का अनुभव करती है। पति पत्नी के इस प्रेम और संतोष वृत्ति को देखकर लोग ईर्ष्या करते हैं। इंद्राणी को इसके सुख का आकलन नहीं हो पाता है। तो जो घसियारिन कविता है श्री जो कि पटीर जी की रचना है, इसमें एक कवि ने एक घास छीलने वाली एक ग्रामीण स्त्री के जो मनोभाव के, उसकी मन की भावना पर प्रकाश डाला, उनकी मन भर की भावना कैसी है उसके बारे में बताया है।
उसी के बारे में इसमें बताया गया है कि उसका अनुभव करते हुए पति पत्नी के इस प्रेम को संतोषवत को देखकर ईर्ष्या करते हैं, इंद्राणी को इसके सुख का आकलन हो पाता है, ठीक है। यानी कि जो स्त्री है ग्रामीण, उसके मन भाव, उसके जो सौंदर्य है उसके बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। बस ज़्यादा कुछ है नहीं, उसी के बारे में आप लोग बना के भी लिख सकते हैं कि कवि ने एक घास छीलने वाली स्त्री के बारे में उसका मनोज्ञ प्रकाश डाला और प्रकाश में ये बताया गया है कि इन प्रकाश डालने में ये बताया गया कि कवि ने स्पष्ट किया उसके सौंदर्य के बारे में, ठीक है, और वो जो श्रम करती है, काम करती है और अपने पति पत्नी से जो लगाव होता है उसके बारे में बताया है, ठीक है। और इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है पढ़ीस जी से संबंधित, जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। लिखा है कि पढ़ीस की सूखी डार कविता की दार्शनिक चेतना को स्पष्ट कीजिए। तो पढ़ीस की सूखी डारी कविता की दार्शनिक चेतना पर आपको प्रकाश ये डालना है, इसमें आंसर ये आ जाएगा। आप लोग देखिए, अब आसानी से समझ में आ जाएगा कि ये इसका मतलब क्या है, ठीक है। यहाँ पर ये लिखा है कि जब कभी, ठीक है, जब कभी में जीवन बोध का अधिक हो जाता है तो उसमें दार्शनिकता का समावेश हो जाता है। पढ़ीस आस्तिक और ईश्वरवादी कवि थे, ध्यान रखिएगा। ये भी आपका क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि पढ़ीस जी आप लोग लिख सकते हैं, अगर कहीं पर क्वेश्चन बनता है तो वहाँ पर आंसर लिख सकते हैं कि पढ़ीस आस, ठीक है, आस्तिक और ईश्वरवादी कवि थे, इसलिए वह जीवन की, ठीक है, नश्वरता के विषय में विचारशील रहा करते थे। सूखी डार शीर्षक कविता उनकी इस विचारशीलता का सहज परिणाम है। कवि ने इस कविता में वर्णित वृक्ष की सूखी डाली के माध्यम से यह स्पष्ट किया है कि जिस प्रकार से हरे वृक्ष से जुड़ी हुई सूखी डाली पुनः जीवन नहीं प्राप्त कर सकती, उसी प्रकार से संसार में रह रहा जीव पंचतत्वों में विरहित होकर इस संसार में रहने लायक नहीं रह जाता है। यानी पर, यानी इसमें सूखी डारी, यानी कि इन्होंने सूखी डारी का कविता बना दिया है, यानी सूखी डारी जो कविता है उसमें इन्होंने बता दिया कि जिस प्रकार से एक वृक्ष, ठीक है, जैसे कि एक, जिस प्रकार से एक वृक्ष में जुड़ी हुई सूखी डाली, यानी कि जो एकदम से पत्ते, यानी कि वो किसी भी वजह से वो सूख गई हो डाली, उसमें पुनः जीवन नहीं प्राप्त कर सकती सूख जाने के बाद। आप सभी को मालूम है हुआ फिर वो किस वजह, पानी की वजह सूख जाती है या कोई पर उस पर प्रोडक्ट पड़ जाता है, यानी कि जो केमिकल कोई पड़ जाता है, इस वजह से सूख जाती है, ठीक है, तो वो सूख जाती है। उसी प्रकार इस संसार में, इस दुनिया में जो पांच तत्व से बना है इंसान, ठीक है, वो विरहित होकर इस संसार में रहने लायक नहीं है, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है। तो जो सूखी डारी है एक कविता है और इसी के बारे में इन्होंने एग्जाम्पल लेते हुए इसके बारे में बताया है, ठीक है, कि प्राप्त कर उसी प्रकार इस संसार में रह रह कर जीव पंच तत्वों से विरहित होकर, यानी कि पांच तत्व नहीं है, ठीक है, उसके पास, तो वो इस संसार में रहने लायक नहीं है।
ओके, समझ में आ गया? चलिए इसे मैं और थोड़ा डिटेल में आप एक दो बार देख लेंगे वीडियो तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आप आसानी से समझ जाएंगे, बस एक बार में नहीं समझ में आएगा, ये मैं कह रहा हूँ फिर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, लिखा है कि पीढ़ीस की डोंगिया शीर्षक कविता में जीवन संदेश निहित है। अगर ये जो सारी कविताएं मैंने बताई हैं पढ़ीस जी की, अगर आप समझ के जाएंगे तो एक दो कविताएं तो आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगी एग्जाम में, ये तो है, ठीक है। लिखा है कि डोंगिया शीर्षक कविता उच्च मानवीय भाव से ओतप्रोत है। इसमें पढ़ीस जी ने यह स्पष्ट किया है कि व्यक्ति को जीवनगत विसंगतियों से उब चुब न होकर अपने राम के सहारे अर्थात अपनी पूरी शक्ति और समर्थ के साथ परिस्थितियों को डटकर सामना करना चाहिए। जीवनगत कठिनाइयों को सरलता से परिवर्तित करके परिस्थितियों के साथ सामंजस्य स्थापित करना चाहिए। वस्तुतः ये सारे संकट माया के ही प्रतिरूप हैं। राम का अंश ये जीव जब माया के बंधन को काटने में तत्पर हो उठता है तो स्वतः ये छिन्न भिन्न हो जाते हैं, ठीक है, और मुश्किलें आसान हो जाती हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि पीड़ित ने इस कविता के माध्यम से व्यक्ति को नूतन संदेश देने का नूतन संदेश देने का स्थगन, इसमें क्या लिख, ये थोड़ा इसमें थोड़ा लिखा है ऐसा, सार्थक प्रयास किया है, ठीक है, व्यक्ति को नूतन संदेश देने का सार्थक प्रयास किया। इसका मतलब आप लोगों को सिंपल से समझ में आ गया होगा, ठीक है। ढोंगिया शीर्षक जो कविता है इसके बारे में, जीवन संदेश के बारे में, ठीक है। इन्होंने ये कहा है, पीडीएफ जी ने ये कहा है कि अगर व्यक्ति, ठीक है, विसंगतियों में पड़ा है, अगर वो राम के सहारे अर्थात अपनी पूरी शक्तियाँ जो राम के सहारे यानी कि राम यानी कि भगवान को भी मन में रखते हुए, उस पर भरोसा करते हुए और जो परिस्थितियाँ हैं उसका डटकर सामना करे, यानी कि उस परिस्थितियाँ की जो भी उसके सामने समस्याएं हैं उसका वो सामना करे, वो चाहे डटकर करे, चाहे उसको वो बहुत सारी मेहनत करके करे, तो वो ज़रूर से ज़रूर वो कठिन जो भी परिस्थितियाँ हैं, ठीक है, वो कठिनाइयाँ या फिर वो परिस्थितियाँ सरलता में बदल कर, ठीक है, सरलता में बदल कर सामंजस्य स्थापित करती है, यानी कि वो सारी परिस्थितियाँ बदल कर एक सुखमय जीवन आपको प्रोवाइड करेंगी, यानी कि प्रदान करेंगी। तो अगर आप सब्र रखेंगे और परिस्थितियाँ का डट कर सामना करेंगे, यानी कि जैसे कि आपका एग्ज़ाम है, अगर आप एग्ज़ाम के लिए अच्छी तैयारी करेंगे और भगवान का भी सहारा रहेंगे और आप लोग थोड़ी मेहनत भी करेंगे अच्छे से और उसका सामना करेंगे कि हम एग्ज़ाम को ज़रूर क्रैक कर लेंगे, तो आप एग्ज़ाम को ज़रूर क्रैक कर पाएंगे अगर आप लोग अच्छे से एग्ज़ाम के लिए पढ़ के जाएंगे, ठीक है। अगर आप पढ़ाई करेंगे तो आप ज़रूर एग्जाम में को क्लियर कर पाएंगे या क्रैक कर पाएंगे, ठीक है। तो वही यहाँ पर श्री पढ़ीर जी ने भी बताया है। तो कुल मिला के आप लोग ने इसके बारे में बना बना के खूब लिख सकते हैं। अगर ये क्वेश्चन विस्तृत या लघुत्तरीय में भी आ जाए तो आप लोग बना बना के खूब लिख सकते हैं, ठीक है। कोई इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं, बस ज़रा सा आपको हिंट मिल जाना चाहिए। हम तो कहते हैं कि अगर आप अच्छा स्टूडेंट है तो इस इतने ही क्वेश्चन का, ठीक है, इतना जो क्वेश्चन है इसका आंसर मैंने इतना बताया है, इतना इसी में वो लघुत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय का आंसर भी पूरी तरह कम से कम दो तीन पेज में आराम से लिख सकता है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गई होगी आज वीडियो में। मैं आज की इस वीडियो मैंने पढ़ीर जी से संबंधित पूरे जो भी क्वेश्चन आपके सामने मैंने रखे हैं, जो कि सत्रह सत्रह तीन बीस यानी कि आठ नौ क्वेश्चन थे पढ़ीर जी से संबंधित थे कुछ, और जो कुछ क्वेश्चन थे वो यूसुफ जुलेखा से संबंधित थे, यानी कि शेख निसार जी की जो कृति है यूसुफ जुलेखा उससे संबंधित थे। तो आपको इस वीडियो से काफ़ी ना काफ़ी हेल्प ज़रूर मिलेगी एग्जाम में, अगर समझेंगे दोबारा वीडियो से देखेंगे ऐसे समझ के जाएंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इसके अलावा कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो बेशक कमेंट करें, हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram के चैनल का लिंक है, ज्वाइन हो जाइए, ठीक है, उस पर बहुत सारी आपको अपडेट मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।